हेलो चिल्डरन, वेल्कम टू माइ चैनल रितूज रील आज का टॉपिक है हैस एंड हैव इंग्लिश ग्रैमर में हम हैस का यूज कहां पर करते हैं और हैव का यूज कहां पर करेंगे हम वो हम अभी पढ़ने वाले हैं सबसे पहले इन सेंटेंसिस को देख लेते हैं राशी हैज बाइसाईकल शैला हैज और डॉल दर ट्री ज़ अव फ्लारस सानिया और रतुल हैव पेट पैरट लि के इन सेंटेंसिस में हैज और हैं यूज हूँ हूँग नियुज हूँए ठीक है, दीखे, the word has and have show that something belongs to someone, कोई भी चीज जब किसी से related होती है, किसी से belong करती है, जब हम has और have का use करते हैं, जैसे देखिए, रिशी has a bicycle, तो वो bicycle किस से belong करती है, रिशी से, इसलिए हमने has का use किया, the trees have flowers, flowers किस से belong कर रहे हैं, tree से, have, इसलिए हमने have का use किया, शैला has a doll, ये doll किस की है, किस से belong कर रहे है, किस से related है, शैला से, इसलिए हमने has का use किया है, सानिया and रतुल have a pet parrot, ये pet parrot किस का है, सानिया और रतुल का, ठीक है, इसलिए हमने have का use किया है, तो कोई भी चीज किसी से related होती है, किसी से belong करती है, तो हम has और have का use करते है, अब has का देख लेते हैं, we use has, when there is only one person, और thing, कोई भी चीज या कोई भी person, जब only one होता है, तो हम has का use करेंगे, देखिए रिशी भी यहाँ पर one है रिशी has a bicycle शैला has a doll यहाँ पर इसलिए हमने has का use किया, क्योंकि यह only one है देखिए, एक्जाम्पल यहाँ पर देख लेते हैं an elephant has two years एक elephant है, उसके क्या है? two years है तो क्या है an elephant इसलिए हमने has का use किया it has a trunk उसके क्या है? एक trunk भी है तो वहाँ पर भी only one elephant है तो इसलिए has का use हुआ है nisha has a pink water bottle nisha भी क्या है? only singular one है, has a इसलिए हमने has का use किया है अब have का देख लेते हैं we use have when there is more than one person or thing एक से ज़्यादा चीज thing और persons होते हैं तो हम have का use करते हैं देखिए, यहाँ पर है भी the trees have flowers trees, s लगा हुआ है इसलिए हमने have का use किया है sanya and ratul sanya और ratul क्या है? दो है यानि more than one है तो हाँ पर भी have का use हुआ है elephant have two ears elephants have two ears s लगा हुआ है many elephants है, तो क्या होगा? have का use होगा you have a lovely umbrella ria, you के साथ भी you को भी हम किसमें count करते हैं? plural में I, we, you, they इनको हम plural बोड़ते हैं many के साथ होगा ये भी तो you have a lovely umbrella ria, इसलिए हमने have का use किया है I के साथ भी have होगा I have two sisters यहां पर have का use हुआ है अब एक exercise देख लेते हैं आपको और अच्छे से clear हो जाएगा ये देखे यहां पर करना है में circle the correct word to complete these sentences यहां पर has आएगा कि have आएगा इन sentences में हम इसको देख लेते हैं I has have two years तो I के साथ क्या होगा? have he has have a red shirt he के साथ क्या होगा? he has he को हम singular बोलते हैं he, she, it I, we, you, they, इन के साथ have he, she, it के साथ has we have many friends the cricketer has a bat cricketer one है तो इसलिए has का use हुआ है the children has have many story books children देखिये, many होता है children have और one होता है, इसका singular होता है child child, children child होता तो has होता और children है तो have होगा I have three biscuits complete these sentences with has or have an owl has big eyes a spider has eight legs आशा एंड देव देखिये, दो हैं तो क्या होगा have colorful kites he he क्या है one he has a badminton racket देखिये, he राशी has राशी भी क्या है one है a pink hair band the girls girls लगा हुआ है s लगा हुआ है तो क्या होगा have the girls have ribbons and in their hairs यह कुछ sentences है इनको भी कर लेते हैं इसमें has और have का use होना है reena and hina two books तो क्या है reena and hina have two books have का use करना है इनमे anita और pen दिया हुआ है देखिए अनीता क्या है अनीता क्या है one है तो क्या होगा has anita has a pen I have I के साथ हमें से have आगा देखिए I have a pet rabbit कमला and विमला कलरफुल बैक्स कमला and विमला have colorful bags babloo babloo has balloons has blue balloons balloon only not balloons श्रेया डैश श्रेया क्रिकेट बैट श्रेया has a cricket बैट तो ठीक है चिल्रन आपको ये क्लियर हो गया has और have का use हम English grammar में कहां पर करते हैं ओप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे चैनल को मेरी वीडियो को शेयर कीजिएगा थैंक यू